हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी लोगों को तो यह आज हमारा जो हमारी जो बुक के है जो प्रेलिम्स के लिए है उस बुक का यह कि यह जाएगा तो इसलिए एक बात यह बताओंगा कि जो भी जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हो इन वीडियो को देख रहे हो तो आप शुरू के जो पहले लेक्चर वो जरूर देखें क्योंकि अगर आप सीधा तीसरा चौता उठाओंगे तो आपको उसका कोई बै अब यहाँ पर देखें हुआ कौन-कौन से कंट्रेंट यहाँ पर कर लिए, ancient जिन्यक्रदाजीन ही माचलत कर दिया है, disappearance of Himalayan Republic प्रिभ प्रेड दूरिंग फ्रेग और तो सेंटर उन्टवी अब जो भी किया आपको याद होगा जैये मौर्यास थे घुप्ताथ सथे जये शाक्स थे और उसके बाद हर्षवर्धन रहां और आगे जाके फिर मुसलिम जो शल्तनप थी वो दिल्ली वाली थी वो सारे आपन चंबा के साथ क्या सा रिलेशन रहा ठीक है और उसके बाद सिख एंड हिल स्टेट्स तो यह आपने देखा है और उसके बाद बंदा भादुर के साथ हमने फिर से किया था बंदा भादुने किस तरह से काम किया था और उसके बाद गुर्खा एंड हिल स्टेट यह भी हमने कर दिया था गुर्खा एंड हिल स्टेट तो किस तरह से गुर्खा एंटर वे पहले हो गडवाल में फिर उनको सिर्मौर लाया गया फिर उनको जो इमाचल की जो राजा थे जो कहलूर का राजा था उसने मैं राजा संसाचंद को हराया गया और जिसको बोलता है क्या बैटल आफ माहल मौरियन ठीक है जी और उसके बाद यह जो जो हमने लास्ट में कल किया था लास्ट वीडियो में तो यहां तक यह अभी कहां एंटर हो गया थे शिमला हिल स्टेट्स में वहां चले गया था अब वहां पर यह क्या करने वाल है जैसे कल बताया था मैंने अब इनकी यहां लेडी बिटिशर्स थे तो बिटिशर्स के साथ इनके दो तीन पंगे थे सबसे पहला पंगे था कि बिटिशर्स एक जो फॉरन पावर को वह वह नहीं टॉलेट कर सकते दूसरा नेपाल का एक है सिक्किम नॉर्थ हिंडिया की कुछ स्टेट और तिबत तो इसको भी फेल करना था बिटिशर्स को और थर्ड बात रही वह नहीं कि यह ट्रेडिंग रूट था जो चैना के लिए और तिबत के लिए जाता था तो इसलिए अब एक डिस्टर्बेंस क्रेट कर रहें यह ज जहां कर राजा महिंदर सिंग था जो माइनर था और उसके साथ इनके डेल हो गई थी सॉत दुस हिदर वाला एरिया गोर्खाज के बास रेगा और अपर वाला रेज़े एरिया जो बुशयर्कराजा उसके पास रहेगा तो यहां तक गभ निकल किया था अब इसके बाद अ हिल स्टेट एंड इस तरह हैं आज ही यह वाले टॉकिक कवर करने वाला है तो यह आपका जो पूरा चप्टर है वो कंप्रीट हो जाएगा तो गोर्खाज एंड ब्रिटिश तो अब देखे 1830 A.D. में गोर्खाज एक्सप्रेंशन ब्रॉट ऑल हिमालिन प्रासे अंडर दियर कंट्रोल मैक्सिमम जो हिमाले के पास थे वो उनके अपने कंट्रोल में ले रहे थे क्योंकि वो आगे जुबल जा चुके थे इवन बुशेयर तक पहुं बनाने का और दूसरा बिटिश के लिए फॉरन पाउर टॉलरेबल नहीं थी तो इसलिए फाइनली बिटिशन ने फस्ट नॉम्बर 1814 को डिक्लियर कर दिया वार अगेंस्ट गोर्खाज तो यह तीन चार बज़े बड़ी इंपॉर्टेंट रही है और अगर आपको रहे है इस वर के ऐसे क्या हो सकता था ठीक है तो अब यहां पर थोड़ा रिके पॉइंट बजादा कर रहे तो अगर आपको थोड़ा और दा इन्फोर्मेशन चीए तो उस किताब को रिकमेंड करें तो फाइट अगेंस्ट गोर्खाज है द बिटिश पूट फोर और चार के कमांडर अलग अलग बना दे जो में अगर पूछा ओगा कि जो पहला घर किसने मना आय था तो वह अलग से आएगा रोज का आएगा तो यह अलग चीज होगी पर वह बात की बात है बट पहली बारे में डेवीड अक्टर लो नहीं आया था तो याद अखना फस्स था यह जो ग्रोपियन हिमा चलमाया था और दूसरा मेजर था कौन गिलस्पी और दो सब कमांडर और बना देगी थी एक था मेजर मेकलोड और दूसरा था करनल थॉंप्सन और जो गोलखा कमा पर देखर दून फिर आगया एका सिर्मौर फिर आजाओ अर्की अब अर्की से अगर इदर को थोड़ा आओगे ने चे नाल अगड़ इदर विलासफूर और यहां पर एक इनका बड़ा फिमस फोट था मलाओ मलाओ फोट और अगर थोड़ा अपर को जाओगे तो जूबल आगया फिर हाट टू आगया और इदर से ही थोड़ा इसके नजदीक में एक सरहां जगे है चपाल में सरहां रामपूर में सरहां है चपाल में यह है और उसके बाद आगे जाएगा जो बुशेयर स्टेट थी रामपूर तो आप समझेए ये इनके में गोरखास के ये में पोस थे तो देरादून में इनका जो ओफिसर्त रहता है, यहांपे कमाइंडर था बलभादूर बलभादूर देरादून में था ॉर जजो सिर मौर्विन के दो devर्ट थे फीमस फोट एक नहन और एक जय तक यह दो फोट्यवर्ट यहांप इनके नहन में था और अब यहां पे नालागड एन मलाव वाला रिजन था, यहां पे इनका एक कमांडर था, बक्ति था पा, तो यह इधर वाला एरिया देखता था, और उधर ज़से जुबल हो गया, यह हाट्टू हो गया, और इधर यह और फोड था जो आज कल हाट्ट कोटी है, वहां पे एक रावी रामेगड फोड, तो यहां पे जो में पोस्ट यहां पे जो हाट्टू थी, हाट्टू में रहता था किर्ति रान, तो अब आप समझ लेजिए, तो इस तरह से यह इनकी में पॉइंट से जो देहरादून से लेकर स्टार्ट होता था, और आगे कहां तक है, रामपूर तक, पूछता है, और यह इनके मीन कमांडर थे, तो देरदून में बलभादूर, सिर्मोर, नहान और जियतक फोर्ट, रंजोर सिंग थापा, अरकी में अमर सिंग थापा, और जो मलाव फोर्ट था, नाला गड़ वाला इरिया में, नाला गड़ विलासपो के बॉर्डर पे, मल पूबल हो गया, हटू हो गया, राविगड़ हो गया, इधर किर्ती राना की कमांड भी, तो इस तरह से था यह, तो एक तो प्री के क्वेशन यह बनता है कि किस पोस्ट पे कौन रहता था, तो अंग्रेजों को इन सब से लड़ना था, और नेक्स्ट है यहां पे, कि जब ब्रिटिशर जिया से लड़ने आए, तो किन किन लोग इनके साथ मिल लिये थे, यह लास्ट व लास्ट इर आइधिक क्वेशन भी आया था, किन किन लोकल राजाओने ब्रिटिशर के साथ मिलना स्टार्ट किया था, तो अब जब आगे लड़ने जा रहे है, तो यहां पे जुबल का राजा भी मिल जाता है, दो अपने बजीर भेशता है, बुशेयर भी मिल जाता है, वो भी अपने बजीर भेशता है, और एंड में तो यहां तक हो जाता है, जब यह बिलकुल हार्टे के कगार पर थे, जो बिलासपूर का राजा था, कहलूर का जो राजा था, और नालागड करा शॉजा विये दोनों भी मिल जाते हैं तो मांंद सिंगी तो कि अब आप वी मिल लिये ते सारे टो अण क्कुछ सी मेन मेन पोस्त है और उसके बाद कौन में का कौन कौन राजन से मिले रास्ते में और बाकी इसकी कुछ क्या-kya बीच-बीच में इसके इंसिडेंट होते रहे तो यह सार आपने देखना और जैसे की मैंने पहले बता है जो किसके लिए पढ़ रहा है तो मेरे हिसाब से उन लोगों को दोनों बुक साथ पढ़ने चाहिए प्रिलिम्ज वाली वी और मेंज वाली इससे आपका बेनिफिट हो जाए क्योंकि जो बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रिलिम्ज वाली बुक में देखो जो यह नाम है यह नाम है यह डेट है यह पोस्ट है यह तो सेम रहनी है चाहिए प्रिमे है चाहिए मेंस में कहा है कि थोड़ा सा लग हो जाता है इस तरह से बात बन जाती है में मेजर फीचर्स क्या हो गया ऐसे से कुछ बन जाता है बर जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो सेम रहती है त वो इसके साथ ही पड़े तो आपके लिए benefit हो जाएगा तो इस तरह से ये अब लड़ाई स्टार्ट होगी हाँ एक बात और है जब यहां से लड़ने स्टार्ट करते है जो जनरल से तो उन्होंने ऐसा नहीं किया कि एक बारी यहां देरदूनों लड़े और उसको पूरी तर सब्सक्रार्ट की जो जो यह गूरइफ्यार की दोज चक्र बना थो वह उन्होंने सारा ऑड़ी optimal हतादी है तो उसके वाद जो दूसरी राउंड फिर स्टैके ब्लाउंड मैं तो उस सेकेंड चकेंड के अंदर भी कुछ-कुछ को यह ले आड़ेते फीर þaard ड्लाउंड म यहां से स्टाब हो जाता है तो पहला जो गोर्ख यूमान्डर था तो वह कहां से स्टाब होगा, देरदू उन से, बल्बादुर था पाला पहला कमांडर था और इसके उपर नाला पानी वाले एरिया में गिलस्पी ने अटैक किया और ये खार गया और उसके बास है कि मैंने बताया यहां पर जो नहानवाला था एरिया सिर्मौर में था उसमें दो फिमस फोर्ट थे एक था नहानवाला और दूसरा था जियतक फोर्ट तो अब यहां पे कौन पहुंच गया जो इनका में कमांडर था अक्टलोनी तो यह किसकी कंट्रोल वे था रंजओर सिंग था अपा के कंट्रोल वे था यह जियातक फोर्ट जो अमर सिंग थापा का बेटा था अब यहां पे 16 जैनुवरी 1815 को अक्टलोनी ने यहां पे देख और यह जो यह वाली जो लड़ाई थी इसमें ना कोई जिरता ना कोई हा रहा तो यहां से आगे इस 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 अटैक के बाद आगे बढ़ गया और आगे एकदम कहां बढ़ गया अर्की में जहां पर अमर सिंग थापा खुद रहता था और गाम वरीवर को क्रॉस करके तो य जिन में से था जर जोरी रामगड एंड तारागड तो आज कल देखना कुछ टेंडिन का वड़ा चला वाए कि कॉश्चन इस पर पूछता है कि कौन सा फोर्ट कहां पर किस फोर्ट के क्या हैं तो इस रिजन में इन्होंने तीन फोर्ट अंग्रेज़ोंने जीत लिए ठीक चूरधार पीक उदरी आती है जब रहता है वहां पर पीक और जूबल चुपाल और सिर्मौर तो और उसके बाद हाट टूपीक उदरी पड़ेगी नारकंडा उदर पड़ेगा रावी गड़ उदर पड़ेगा ठीक है जी तो इदर से गुर्खा उदर गुतरफ मुड़ गया है और कहां चले गया है वाज बैडली थ्रश्ट इन दर विलेज ऑफ सरानेर चुपाल तो यहां पर इन्हों ने कुछ को खौज को जो सरा मिलेश था उसमें भी हरा दिया और उसके बाद 12th March 1815 यह 12 March 1815 को बाद था यह ब्रिटिशर फोर्स वर जॉइन बाइद टू मे जयदून में उसके बाद आए जयतक फोर्ट सिर मौर में उसके बाद गए अरकी में अरकी से चलेगे जुबल की तरफ जुबल और चपाल और जुबल में दो जो चीफ थे वांके जो वजीर थे वो दो मिल लिए एक अनाम था दांगी वजीर और एक अनाम था प्रीमो वज जुबल वाला इरिया थोड़ा बॉर्डर पर है तो ब्रेटिशस टू प्रोसीड तो राविगड़ फोर्ट अब देखो जुबल आएगे तो कहां पहुंचेगा हाट कोटी वाले रिजन में जिसको हम बोल देखो राविगड़ फोर्ट जस्ट अपोजेट तो दा हाट कोटी बुशेयर यहां पर दो लोग मिले एक बदरी और एक तिकमदास यह दोनों वजीर थे तो इन्हों ने इनको और को तो इस लिए इनकी पॉजिशन और स्ट्रॉंग होगी अब यहां पर इन रामपुर कोटगर रिजन हाट्टू रेंज वाज अंडर किर्ति राना की अंडर में थी है He Surrounded to वजीर भुशयर at सहरा का टिपबा कीर्ति राना को किस का आगे Surrender करना पड़ा क्योंकि भुशयर मिल गया था तो भुशयर के जो वजीर सिल का अगे Surrender कर दिया on the condition that the life of the soldier were to be to be spared तो यह बूल दे कि हम आप स्रेंडर कर दो हम आपके लोगों को नहीं मारेगे आपको छोड़ देंगे तो इसलिए किर्तिराना नहीं आपे स्रेंडर कर दिया अब आक्टलोनी ने क्या कर दिया फोस्ट गुर्खा टू इवैक्वेट नालागड और तारागड फोर्ट अब इ यहां तक पहुंच गया यह नालागड वातारागड फोर्ट इन्होंने खाली करवा दे अब अगला नंबर किसका आएगा जहां पे अमर सिंग था पा रहा था अर्की में तो वह अर्की से भाग गया वहां से और एक इनक्सेसिबल रिज ऐसे पोइंट पहुंच गया जैसे उर रीजस टैम राजा राजा राम सरन और राजा कहलूर जोइंड अब देकर यहां पर राजा само तो नालागड पहुंच कर आज़ा और पहना गृजां गृऑ और दोनों राजा मिल ली है अब तो अब तो गोर को पर ले के आया था तो इनके लिए बड़ी डिप्रसिंग मुमेंट हो गया अभी है एंड 16 जैनुरी 1815 डेवी डॉक्तों नहीं लॉंच्ट एम मेजर अटैक ऑन गोर्खाज फोस इस लेड़ बाय अमर सिंग थापा एंड कंपेल्ड इम टू इवेगवेट रामगड़ फूट और अक्ट लुट ने लास्ट खेला और यहां पर क्या कर दिया रामगड़ फूट से इसको बाहर कर दिया अब लास्ट बच के जो में था मलाव फूट जहां पर रहता था अमर सिंग थापा बक्ति थापा तो अब उसने मलावा फूट पटायक किया और बक्ति थापा यहां पर मर गया अब हम एक बात आप या देखना है जितने भी हमने कमांडर कर रहे है चाए रंजोर सिंग है किर्ति राना है जो हटू में बुश्यार करा जाने कैप्चर किया स्थापा यहां पर मारा गया तो याद दखना है यह मलाव फोर्ट के इंडर मलाव फोर्ट मैंने बताया था नाला गर रैंड के कहीं मजडिक बॉर्डर पर है अब इस टाइम क्या हो गया कि अब देखिए अगर आप देखोगे कि अब जो अमर सिंग थापा था रामगर फ था पाथा जो कि जयतक फोर्ट के उपर कब्जा करवा था वो भी हार गया अगर इस चारी चीज़े आथ से निकल गई तो अब उसके पास को आप्शन नहीं बचा कि अपने आपको सरेंडर करने के लिए क्योंकि जब तक उसको यह पता लगा कि तो सब निकल गए किर्तिराना ने उदर सरेंडर कर दिया रांपूर बुशेर वाले रिजन में हाटू वाले रिजन में और उदर जो बक्ति था पाथा वो मारा गया उसका बेटा जो रंजओर सिंग था उसने जियतक फोर्ट छोड़ दिया तो अब उसके पास कुछ बचा ही नहीं थे ऐसा इसलिए उसक क्लशन ऑफ दा सरकम्स्टांसिज सरेंडर और नॉवंबर 28 1850 कब उसने फैनली सरेंडर किया अब यहां पर जैसे सरेंडर किरने के बाद एक ट्रीटी होती है वो थी ट्रीटी ओफ संगौली अब ट्रीटी ऑफ संगौली में क्या था कि इनको बोल दे कि अब आब यहां से अब हार गया है अब ट्रीटी ओफ संगौली को जो जो होनी थी अमर सिंग थापा और डेविड अक्टलोनी के बीच और हुई कब थी है सेकिंड देसंबर 1815 को और इसको रैटीफाई कर दिया 4th मार्च 1816 को बट अब यहां देखना जो क्वेशन पूछे जाता है कि वो नाम था राज गुरू गिरिजा गजराज मिश्रा तो गजराज मिश्रा इदर से आ गया और बिटिक्षर की तरफ कौन है इनकाने वाला फैनल डॉकुमेंट्स को कर्नल पैरिस ब्रेट्शो इन दो लोगा ने यहां लिए साइन किया और अब इसमें यह डिसाइड किया गय यहां इनके बीच बॉर्डर बनेगा काली रिवर जो होगी वहां से आगे अब यह नहीं आई यहां से नेपाल और यहां से तो अब देखिए पहले यह सतलू से लेकर कहां तक काली तक यह फैले वेता है अब इनको बोले कि आप काली से बाहर ही जाओगे और अपने साथ आ कोई आपके नाम में कोई लैंड कुछ नहीं नहीं जाएगा तो इस तरह से यह ट्रीटी हुई साइन आ फिप्टीन में और रेटिफाई केस को सिक्स्टीन में तो कोशन करी मेरी पूछ लेता है कि कब साइन होगी और कब रेटिफाई की और बाद में इस ट्रीटी को 1933 से फ खुद साइन करी वहां जाके नेपाल में जिसमें यह तीन बाते बड़ी एहम बाते थी ऐसे आप याद रखने इसको पहली बात यह थी कि एक तो गया सॉफ्ट बॉर्डर की पासपोर्ट विजा के कोई जरूत नहीं होगी एंट्री हो सकती है दोसरा कुछ जो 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 और इसके पीछे में इंटरस्ट था जो गुर्खा रजीमेंट थी आम मेंन को स्लेक्ट करना और तीसरा था एक स्टेटेजिक रिलेशन के पॉइंट आप यूसे भी हामें बात वी इसमें यह बताया गया कि जब भी कोई स्टेटेजिक रिलेशन बनाएगा नेपाल देल होगी उस देल के लिए पहले नेपाल को इंडिया से परमिशन लेनी पड़ेगी तो अगर आप आज की देर से देखोगे तो इसी बात पर लड़ाई एंडिया और नेपाल की कि इंडिया बोलता है कि आप जो भी स्टेटेजिक रिलेशन मेनाते हो नेपाल चाने और ऑ कि यहां सतरा से अपर प्रोपर एक लिंक बनाएं कि किसhooting रखना है कि याद रहना है कि धेरा दून से इदर अरकी हो गया इदर नालागड हो गया इदर विलासफूर है इदर जुबल है इदर चुपाल है इदर आगे हाट टूपी का गई इदर आगे बुशेर आ गया और इदर कहीं कौन सा आगया रामीगड वैसे आप फोर्ट याद कर लो इस तरह से अगर यहां पे काला पान कि यह प्र जेह तकेरन है और वैसे यहांपर रामगड फूर्ट है और मलांए फोट है और इस तरह से राविगड फूर्ट हो गया तो आप सिसको इन को समझे चहरों कि आप चाओ तो मेंस वाली ज़ूर पढ़ने ससा है तो आप थो अ हुआ तो, क्लियरेटी हो जाएगे कि अभी मालों यह पूरा हिमार चला है अगर हम इस एडिया की बात करें जिसके हम क्या बोलेगे शिम्ला हिल स्टेट्स अब जो शिम्ला हिल स्टेट्स थी यहां पर राजा थे चुट-चुटी स्टेट्स यहां पर देखो यहां पर स्टेट भी किस तरह की थी जैसे जो मेज चे स्टेट थी सिरमार बुशेर जूबल क्याउनथल इस तरह से यह जतेट थी यहां पर रहता था राजा कि रात करता था इन सब में बने राजा थे बट इन नीचे जेट थी इनके निचे थी ठाकूराई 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 करने वाले कौन थे सबसे पहले कौन कौन है कि ठकुराइज के उपर कौन राजा और बार से कोन आ गया थे गोर खास तो एहाँ पर तीन पाउर बन गए थी पहले अब उदर से चौछी पाउर कौन है ब्रिटिश तो यहां के लोग चार-चार लोग इनको रूल कर रहे हैं तो ब्रिटिश ने क्या कर दिया गोर्खास को बाहर अब सवाल यह था इन पहाड़ी राज़े उन तो कोई बजूद ही नहीं अब अब यह क्या करेगे अब इनको तो यह लगता था कि यहां से कुछ निकल गया है और यह जो अपर शिमला है किसके पाँ जाएगा ब्रिटिश के पास अब ब्रिटिश को यह लगता था कि अगर हम इस एरिये को अपने अंडर कर दे तो शायद हमारे लिए एक्सपेंसिस बढ़ जाएगे से किरोटी का मुद्ध बढ़ जाएगा और कु कि हम इसको कम्प्लीटली नहीं अपने अपने जो बिटिश इंडिया उसमें मिलाएंगे और अगर उनके पाद दूसरा अप्शन यह था कि इनको कम्प्लीट आजाद कर दो वो भी कर नहीं सकते थे वो इसलिए नहीं कर सकते थे कि अपने अपना कुछ वर्चस वो रखना थे वो तो उसलिए इन्होंने एक बीच का रास्ता निकाला जिसको क्या बोला गया सनद इनको सनद दी जाए तो सनद का यहां पर मतलब क्या होगा कंडिशनल इंडिपेंडेंडेंस या पार्शल इंडिपेंडेंडेंस ना आप पुरी तरह से अजाद हो और ना ही आप को रूल करेगा बिटिश तो यहां पर लोग रिस्पोंसिवल राजा करेंगेंगे और राजा बिटिश घेस तो यह समझे लिए पर डूबर्नेंस टाइप हो गई दो-दो लोग यहां पर राज कर रहें बिटिश्वेंड जो राजा भी थे तो अब यहां पर सवाल है कि ज समझेगे तो सिंपल वाशा में तो सब्सक्राइब हुआ कि आपको पार्षल इंडिपेंडर्स दी गई जिसके ओपर कंडिशन लगी हुआ है कंडिशनल इंडिपेंडर्स दे गई है राजा हों अब कंडिशन के social reforms लेकर आएगे अपनी state के अंदर दूसरा वहां पर कुछ road का construction करेगे ताकर ब्रिटिश का good असानी से समान बिक्तर है तीसरी बात अगर इन roads मैं यहां से कुछ भी गुजरेगा तो जो ब्रिटिश का जो समान होगा ब्रिटिश इससे tax से exempt हो जाएगे इनको tax नहीं देना पड़ेगा tax exemption मिल गई और अगर जरूत पड़े पाढ़ी राजाओं को extra tax भी देना पड़ेगा नजराना के तोर पर और जब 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 जरूत पड़े ब्रिटिश इंडिया को तब तब उनको आर्मी भी देनी पड़ेगी आर्मी भी देनी पड़ेगी जब कई war होती है तो social reforms लाने है road construction करना है ब्रिटिश इंडिया को tax free ब्रिटिश का जो है जो समाना है उसको tax free करना है और time to time इनको आर्मी भी provide करनी है और responsible कि इसका आगे रहना है राजाओं को ब्रिटिश गर्मेंट और ब्रिटिश इंडिया करते थे अपने जो इस तरह से इनका जो में इन पंजाम बैड़ता था शिम्ला में बैड़ता था उनके द्वारा यह रूल कर दे थे तो अब जो राजा थे वह राजा तो है बड़ उनके उपर बहुत सारी condition है यह है सनद तो उनको सनद दी गई थी तो राजाओं के लिए बहुत कुछ था है राजा को लगता था क्योंकि जहां उनसे पूरा राज्य छिन रहा था तो अब उनके पास 50% पार तो है कम से कम तो राजा अब ब्रीटिशर्स के साथ इस तरह से काम करेगा बट प्रॉब्लम लोगों के लिए लोगों को अब दो-दो-दो के अंदर काम करना पड़ेगा ब री ऑगनेजेशन ऑप शिमला हिल स्टेट्स अब जैसे मैंने होता है यहां पर राजा होते थे राजा के लिए जिक्या देति ठकुराई तो अब यहां पर आपने याद आखना यहां पर दो काम के लगन है कि सबसे पहले जितनी भी ठकुराई इस थी मलब जो राजा थे उ किया और और चुछ सेट गया साथ इंका विलया कर दिया और अब यहां पिर आजार को सनद नहीं मिली मलगी किसके मिली है ठाकुरा राइज को भी सनद दी गई थी आप तो यह समझ आने क्या है सनद क्या है उसके बाद देखें यहां पर मैंने ठकुराइज वर ग्रांटिंट इंडिपेंडेंडेंस सनद वेरेस ठकुराइज ओफ खनेटी एंड डिलत वर मजडबिध बुशेयर तो यह कोशन यहां देखने पूशन पूछे गए अपरी मैं यह मिलाया गया क्यों थल और आगे जाके इनको मैंने जो बताया था नजराता देना ही पड़ता है और यह चीज़े भी थी जो इस प्री वाली बुक मैंने लिखिए मैंस और विखी सारी चीज़े कि क्या क्या उनकी उपर कंडिशन थी तो इस तरह से सनद इनको मिल गई तो जो राजा में स्ऑक्ष भूए जर साऑ आफ नेश्ड था अब यहां पर सिच्वेशन यह थी कि अभbs पूरा यह माचल है तो आदा ही माचल का तो डिसाइड हो गया कि क्या पोजिशन है तो यह तो होग्या कि पक्का क्या क्या है सनद धाज इस से तो फरी हो गया अब जो इदर वाला ही माचल था जिसको बोलते हम क्या पंजाब हिल स्टेट यह वैसे पार्ट ही पंजाब का था क्योंकि इसमें रूल ही पंजाब को चलता था और हमने पीछे यह भी देखा था कि 1809 में यह जो जगह थी किसके पास ले गए थी रंजीत सिंग के पास क्योंकि कांगणा फूर्ट कि इसने कहां ले गया था तो अब इस रिजन में पावरफुल कौन है अब यहां पर सिक पावरफुल है तो ऐसा समझ लीजिए जैसे यहां पर पहाड़ी राजवां पर शिमला हिल स्टेट में अटैक जो एक्वायर किया था वो किया था गोरखाज ने अंग्रेजों ने गोरखाज को बाहर बगा दिया और उनको सनद्दे दी बट यहां पर कौन पावरफुल है यहां भी कोई बाहरी शक्ति है जो कौ अमरित सर टीटी बोलते है उसको और फ्रेंड्शिप टीटी थी इस इंडिया कंपनी के बीच में राजा रंजीर सिंग के बीच में इस टीटी में यह डिसाइड किया गया एक सत्रूज का जो एरिया थो बॉंड रेलें लगा दिया कि सत्रूज से उधर को अपरवाला यह एरिया नहीं छेडा गया तो एक लड़ा कॉम है अब यहां दोनों बड़े एक सस्पीशिएस मूड में आ गया है तो ब्रिटिश को लगा क्योंकि देखो उस टेम तक ब्रिटिश ने काफी हिंदुस्तान को एक्क्वाइर कर दिया था इवन जो उदर वाला रेजन था प्रिट और बॉंबे वगरे सब कुछ हो चुगा था इनके बाद तो अब उनके पास सिर्फ बचाई यह था पंजाब और एक अब बचवा था तो अब यहां पे क्या था ब्रिटिश को यह लगा कि यह हम पे टैकर देगे प्योंकि थोड़े लड़ा कूल हो गया खालसा औ और खाल्सा जो रूल था इनको यह लग रहा था कि ब्रिडिशंप अटाइक कर देगा तो इसलिए क्या कर दिया पहले खाल्सा वालों ने अटाइक कर दिया अटाइक तो क्या कर दिया सत्लूज रिवर क्रॉस कर दी जो अग्रिमेंट वह था ठार सोनम उसको वाइलेट कर दि कि जैसे यहां पे जो सनद मिली थी जो यहां पे फिसे यहां देखिए शिमला हिल स्टेट पंजाव हिल स्टेट शिमला स्टेट कर बात कर चुके सनद के अब यहां पे आये थे कौन गोर्खाज और यहां पे कौन थे कंडिशन से है मैं और यहां पे गोर्खाज से लड़न और पहाड़ी राजाओं को reward में क्या मिला सनत जो की 1814 15 की बात है अब यहां पर भी ऐसी कंडिशन बन रही है यहां पहाड़ी राजा है बट कौन आ रख है सिक अब इन से लड़ने कौन आ रहा है 1845 में कौन आ रहा है फिर से British अब यहां के राजाओं के लगा कि जैसे यहां पहाड़ी राजा उने इनको help किया था हमको भी help करना चाहिए तो जो पहाड़ी राज होगे वो किसे help करेगे ब्रिटिश को against सिक और बदले में क्या expect करते हैं यह भी सनद कि ऐसा हो जाएगा इस तरह से लड़ाई स्टार्ट होगी तो first war में जो British से देवर सपोर्टेड ब लेगे और इस लड़ाई में यहां पर लड़ाई हुई 44, 45 and 46 में और इस लड़ाई में दो लोगों को फायदा हुआ एक शमशेर सिंग राजा अब गुलेर उसको क्या मिला हरीपूर फोर्ट और सुकेत का राजा हरीपूर फोर्ट क्यों किसी खोने खार रखा था और सुक उन्होंने अपना काम अच्छे से निवाया अंग्रेजियों को साथ दिया सिखों को और आने में और बाद में क्या एक्सपेट करें थे क्या मिलेगी सनद बटे यहां पर उल्टा हुआ तो यहां पर सनद नहीं मिलेगी तो पाठी राजिया पर फ्रस्टेट हो गया और पर यह वाला एरिया मिला दे क्योंकि फटाइल एरिया था और पंजाब के नजदीक पड़ा दिल्ली के नजदीक पड़ा दिस दिल को अपने स्टेडिजिक पॉइंट उसे अपने पास रखना ज़रूरी था तो इसलिए भी हां के राजा का बजूद्ध खत्म हो गया और आगे यह हुआ कि ट्रिटी ओफ लाहर अब आफ दो ट्रिटिया दखना एक ट्रिटी ओफ लाहर आएगी एक ट्रिटी ओफ अमरिस्सर होगी अब 946 को कि मैं हैंरी फोर्डिंग एन्महाराजा दलीप सिंग के बीच में ट्रिटी वी जिसमें यह डिसाइड किया गया कि जो एक एरिया है सत्लूज से उपर वाला एरिया सत्लूज से लेकर कहां तक है ब्यास तक जो एरिया है जिसको जलंदर दुआ बोलेगे वो किसो चला गया बेटिशर्स के पास तो इस सत्लूज से यह राभी तक ही मान लो इसको तो इस ट्रीटी में यह हुआ सत्लूज से लेकर राभी तक सिखा रहे हुए थे तो इसलिए टीटी आफ लावर में ये एरिया इसको देना पड़ा ब्रिटिशर्स को जिसको जलंदर दुआ बोला गया अब जो ब्रिटिशर्स थे उनको एक बात पता थी कि अगर हम यहाँ देखेगे जो पंजाब थे तो आई गया इधर से नीचे को तो ब्रिटिशर्स को ये लगा कि पंजाब एरिया तो इनको अपड़े पास रख दे ब्रिटिशर्स ने तो सतलुस से उपर राभी तक का एरिया था इनको यह लग रहा था शायद यह मारे काम का नहीं है तो इसलिए काम करता है या तो इसको सनद्य देता है या तो इसको बेज देता है तो ट्रिटी ओफ लाहर से अंग्रेजों ने लिया और आगे जाके एक ट्रिटी ओफ बना दिया और कौन सी अमरित सर अम्रित सर और इस टेटे से क्या कर दिया ये एरिया जम्मो के राजा गुलाव सिंग को बेश दिया जम्मुकराजा गुलाव सिंग को यह एरिया बेश दिया फिर से समझे इस बात को क्या कहा रहा हूं कि जब यह हार जाते हैं तो हारने के बाद रावी से नीचे वाला एरिया यह समय लोब्याज से उपर वाला एरिया और सतलुज वाला एरिया यह तंगरेजन अपने पास का पार था पे और तो चांबा जम्मुकराज जल साफ घृगा तो बाद में जो चंबा का राजा था वाह का कोई वजीर उस ने फिर्यक्वेस्ट किया अंगरेजों से की गीपीळया से बाहने हो से बाहर निकालो मैंbesق मत स्पाथ मत बेंच raid और इस लड़ाई के बाद जो ठारासो फॉर्टिफाइब फॉर्टिसिक्स में हुई थी इसमें क्या कर दिया कुछ एरिया बिटेशन अपने पास रख दिया ओर कुछ गुलाव सिंग् को दे दिया और कुछ एरिया कुछ क्या एक स्टेट चंबा जिसको क्या दे दी सनद तो यह दो टिटी है यहां पर पहली टिटी टूफ लाहर जो वी थी सिख राजा के साथ। और दूसरी हुई टीटी आफ अमरिज सरंगरी जोगी थी जम्मु के राजा गुलाव के साथ गुलाव सिंग के साथ तो यह पहली वार का यह मत्तिजा था अब आती है सेकंड वार सेकंड एंगलो सिक वार 4849 में अब पाड़ी राजाओं के साथ पहले दोख हो गया उनको सिखों का तो सेकंड वार में जो पहाड़ी राजा थे देवरविध सिख बट फाइनली हुआ गया इस वार में फिर से सिख हार गय अब हार गय हारने के बाद क्या हो गया कि जो पंजाब था वो कम्प्लीटली किसके पास चला गया बिटिश के पास तो इस तरह से अब इधर वाला पॉर्षन है कि यह किस का प्लड बन गया पंजाब जिस में से कौन है तो अब यह था यहां पे यहां तक था तो इधर एक पंजाब का पाइड कौन सा पाहड़ी इस स्टेट थी में कांगड़ा लौ लावलंड अब इनकी कंडिशन यह बन गई पंजाब बिटिश इंडिया के एक स्टेट है पंजाब इन्डिया की स्टेट बन गई और उस पंजाब के अंदर बाकी सारी स्टेट है तो पंजाब में है एक पंजाब के अंदर सारी डिस्टिक कहां पर है पंजाब के अंदर है पर एक डिस्टिक कौन से बनती है पंजाब हिल स्टेट की और उस डिस्टिक का नाम था क्या कांगरा अभी कांगरा डिस्टिक अब ये कांगरा डिस्टिक ही माँ चलके ने किसकी है पंजाब और इस कांगरा डिस्टिक के आगे दो तसील समझ लो एक कुलू और एक लाओ लेंड तो आसा चलता है तो समझे आप ये 46 के बाद 1846 के बाद ये पंजाब का पार्टी रहता है अभी देखिए अभी ये पंजाब एक स्टेट है और इस स्टेट के गांगरा डिस्टिक है और डिस्टिक ने से कुलू और लाओस पिति का इसके तसील है बट बाद में आजाद होने के बाद 1960 में लाओस पिति को बिक डिस्टिक बना दिया पंजाब की और 1963 में कुलू को बिक डिस्टिक बना गया पंजाब की क्योंकि देखो 1947 में देश अजाद हुआ जब हिमाचल बना तो हिमाचल किसको मिलकर बना था मंडी, महासु, सिर्मौर, चंबा तो इनको मिलकर बना था हिमाचल तो बाकी जो यह वाला हिमाचल था कुल्लू, लहुस्पिति और कांगड़ा यह तो थेन हिमाचल में तो अब यह जो कांगड़ा है वो पहले से डिस्टिक थी, पंजाब की कुल्लू और कांगड़ा बने पंजाब की बाद में डिस्टिक, अभी तसील नहीं अब डिस्टिक है यह तो अब पूरे पंजाब में, अब यह समझे पूरा अगर पंजाब है, यह पूरा पंजाब यह तो बन गए थी 1846 में 48 में बन गए थी और लाउस प्रिती बना जाके 1960 में डिस्टिक और कांगरता 48 में और कुलू बना 1963 में जब हिमाचल प्रदेश का जो हिमाचल का इंडिया के जो रियोगनिजेशन हुआ हिमाचल पंजाब का बॉन्टी सेटलमेंट हुई तब बाद में क्या कर दिया इसको भी हिमाचल में ही मिला दिया तो इस तरह से हिमाचल को तीन डिस्टिक का मिलती है 1966 को तो 1966 को हिमाचल के अंदर तीन डिस्टिक और हो एड हो जाती है तो अब यह नतीजे तक क्या थे फर्स्ट एंड सेकिंड एंगलो सिख वार के हैं तो इस तरह से पहली वार में पाड़ी राजों ने सपोर्ट किया बिटिश को और सेकिंड में किसको किया सिखों को और दोनों में नुखसान हो पहले में जित्वी पार्टी थी पर उनको सन चमबा है उसको सनदी गई थी तो इस तरह से यह सब कुछ हुआ और इसी दुरान यह बोला जाता है कि महारसी दिवेंदर नाटे गौर भी यहां पर शिमला में ठारामित के लिए विजिट किया था तो अब देखिया अब तीन घटना बड़ी इंपॉर्टन रही है यहां एक तो रही है कौन सी एंगलो गुर्खा वार 1814-15 में और जिसका नतीजा निकला ट्रिटी ऑप संगौली और साथ में क्या निकला सनद इसने माचल किस्टी को चेंज किया दूसरा इंसिदेंस यह हुआ कि टू एंगलो सिख वार इसका नतीजा यह हुआ चमबा को सनद मिल गई और जो पंजाब हिल स्टेट थी वो बन गई पंजाब का अब इसके बाद यह वा 1815 की करांती जो तीसरा इंसिदेंस है तो 1815 की करांती की बात अगर देखे तो बड़ी क्लिर बात है यहां पर जो पहाड़ी राजा है उनको किसको सपोर्ट करना पड़ेगा बिटिश को क्योंकि शिमला हिल स्टेट के आया है सनद है तो सनद में क्लिर लिखा था कि जब भी बिटिश को जरूत पड़ेगी आर्मी को तो उनको और भी देने पड़ेगी तो सभी को वाई कंपल्शन बिटिश को ही सपोर्ट करना पड़ा सिरफ एक राजा था राजा शमशेर सि वो तो था ही बिटिश इंडिया तो वो तो किसको सपोर्ट करेगा अपने आप इठार स्वस्ताओं के ग्रांति में अब बिटिश कोई तो इस तरह से ये भी एक तीसरेंस था बट इससे एक चीज हुई तो बिटिश को भी लगा कि भले हमने सनद दे रखी है सब कुछ दे राजा है राजा के ओपर कौन है बिटिश इस अगर ये राजा लोग सही से इन के लिए काम नहीं करें तो ये लोग बिद्रो करें और बिद्रो का सब्सक्राइब जैसे जैसा इटीन फिटी सेवन का रिवोल्ट था इसलिए राजाओं को भी अब देखो लोगों को खुश करना है और इवन राजा को खुश करना है अगर राजा को दुखी करेंगे तो भी रिवोल्ट करेंगे तो इसलिए अंग्रेजों ने क्या करते काम किया कि 1921 में एक नरंदर मंडल बनाया जिसको बोला गया क्या चेमबर आफ प्रिंस बलब राजाओं का एक चेमबर है समय जिसमें से चुन के जाएगे लोग पूरे हिंदुस्तान का तो यह चेमबर आफ प्रिंस का बना 1921 में है अब यहां से चुन चुन के लोग जाते थे जैसे मालो इमाच शिमला हिल स्टेट है शिमला हिल स्टेट जहां पर बहुत सरी ठकुराई राजा रोग रहते थे तो मा फ्रीम तो शिमला हो गया वैसे कोई और पाटियाला हो गया है और वैसे मालो मैशू हो गया है ना ऐसे से पूरा हिंदुस्तान की जह जाय राजा रोग रहतें तो एक यह ज़ो मानओ तीस राजा है इनका यह अपने मैसे किसी लेजन से वैसे ही कोई आएगा मद्यपरदेश से कहीं कहीं से आता रही जहां जहां भी राज है वहां से हर एक जगह से चुन कर आएगा तो इस तरह से तो शिमला हिल स्टेट से जो चुन के गया था इसमें वोट लोग नहीं करते थे कौन करते थे राजा आपस में करते थे तो इसमें जो सबसे पहला राजा इमाज शिमला हिल स्टेट को रेप्रेजन किया था बगत चंद ऑफ जुबल बगत चंद ऑफ जुबल को चुना गया शेनला स्टेट से 21 में पहली बारी वह और थे टिस से इसए दो बारी में तो देखो 1921 से लेकर 1924 तक बगारचंधरा और 24 से लेकर 23 तक चुना गया किसको दुर्गा सिंख राजा दुर्गा तो दुर्गात सिंग भगात जो स्टेट है सुलन वहां से थे तो दुर्गात सिंग स्पिरेड में रहे है और फिर 33 के बाद फिर आगे एक टर्म के लिए फिर से किसको चुला गया फिर से भगत चंद को तो इस तरह से एक क्वेशन भी बहुत बारी पूछा गया है तो आज ह लेक्चर था इस सेकेंड चैप्टर का तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको थोड़ा इंटरस्ट बनाओगा कुछ समझ भी आया होगा और अगर आपको जहां भी प्रॉब्लम लिखती है या समझ नहीं आ रहा है या कुछ और भी है जो जहां चाहते हो कि मुझे थोड़ा इंप्रूब करना चीए तो आप कमेंट्स में लिख सकते हो यह कमेंट्स में लिखने के फायदा और भी है थोड़ा हमें भी पता चलता है कि हम कर क्या रहे है और दूसरी बाद थोड़ा मोटिवेशन भी रहता है और जैसे कल बताया थे आपको थोड़ी वीडियो भी शेर करें ताके और HSंब बेनीफिट हो जाये है हम भी बेनीफिट हो जाये फ्मेट कोड़े आमरी वीडियो आगे शे एर तो यहाँ पर यहर्प अदो गया है और अगे हम डिस्टिकोई दिस्टिक कोशिक कतह्या है कुछ मेंजर दिस्टिक यहाँ उनको डिसक्स करूं तो अभ भी हमने यह सारा यहां पर कर लिया है कि किस तरह से जो आज के जो हमारा लेक्चर था कि गोर्खाज एंड बेटिशन के आपस में क्यों लड़ाई भी क्या हुआ जो जो हुआ क्या-क्या इंसिडेंस थे और उस लड़ाई के बार ट्रेटी ओफ संगॉले निकला फिर सनद नि मंजाब के पास और थर्ड के अमने ठारा स्वस्तावन की क्रांति के बाद क्या वाने आप नरंदर मंडल तो इस तरह से मारा यह चैप्टर खतम और यह आपको मैं फिर से बता रहा हूं कि यह चैप्टर बहुत इंपॉर्डेंट है जब आप डिस्टिक वाइज करते हो डि कोई अंडरस्टेंडिक नहीं बने तो इसके लिए बहुत ज़रूरी इस चैप्टर के उपर इंडरस्टेंडिक बनाना तो आगे के लिए आपको बहुत असान हो जाएगा और उसका तरीका फिर यही है वीडियो आप देखो एक बड़े देखो दो बड़े देखो और बट कि आपकी असान हो जाएगी तो अभी हमारा यह कंप्रीट हो गया है और नेक्स्ट में कोशिश करूँगा डिस्टिक वाइज कुछ-कुछ मिजर डिस्टिक को कबर करूँ तो तब तक के लिए धन्यवाद